नमस्कार मित्रों अभियान सिविल सर्विसेज में आप सभी का स्वागत है मित्रों आज हम देखेंगे सात्वां टेस्ट सामाने जानकारी से संबंदित है आए शुरू करते हैं जो लोग नए हैं कृपिया इसे समझ लें कि इसका पीडियेप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में म निमलिखित में से किस यूग के अंदरगत आती है तो ये आती है आद्यातिहासिक काल सबको पता यह जहाँ पे लिपियों का उपियोग नहीं पढ़ा जा सका है उसको आद्यातिहासिक बूलते हैं किस शाशक वन्स ने मंदिरों यों ब्राम्वनों को सबसे अधिक ग्राम अंदान दिया था तो ये गुप्त सासकों ने दिया था उप्तरो जाएगा इसका ए गुप्त सासक जो थे हिंदु धर्म से संबंदित थे अगला प्रसंद देखेंगे DNA अंगुली छाप तकनीक का उप्योग किसके संकुचन के लिए किया जता है तो ये विवादित जनकता मतलब की पित्रित्व की जानकारी के लिए कीया जता है अगला प्रसंद देखेंगे कौन सा देश सार्ग का सदस्य नहीं है तो इसमें सार्प के कुल कितने सदस्य हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे भूटान, म्यामार, सरी माल्दीव और अफगानिस्तान हैं म्यामार नहीं है क्योंकि ये उत्तर जाएगा इसका डी अगला प्रसंद देखेंगे किस काल में अच्छूत की अधार्णा असपस रूप से उध्धत हुई अच्छूत की अधार्णा किस काल में उध्धत हुई तो ये धर्म सास्त्रों के समय में मना जाता है उत्तर जाएगा इसका डी अगला प्रसंद देखेंगे 1857 इश्वी का विद्रो मुख्यता किस कारण से या सफल रहा हिंदू मुसलिम एक्ता की कमी किसी सामान योजना या केंद्री संगठन की कमी इसके प्रभाव का सीमित छेत्र जविदारों की और सहभाविता तो इसमें जो सबसे उप्यूक्त कारण है योजना की कमी जो थी वो सबसे महतोपूर कारण है उत्तर जाएगा इसका भी होमरूल आंदोलन भारत के सुतनता संग्राम के एक नए चरण के आरम का द्योतक था क्योंकि होमरूल आंदोलन के बारे में हम देखेंगे इसने देश के सामने स्वसासन को एक ठोस योजना रखी स्वसासन की एक ठोस योजना रखी तो उत्तर यही सही है उत्तर जाएगा A अगला प्रसंद देखेंगे भारत की सरवाधिक वर्षा मुख्यता प्राप्त होती है तो यह दच्छडी पस्ची में मानसुन से उत्तर जाएगा इसका C हिंद महासागर और लालसागर को कौन सी जलसंदी जोडती है हिंद महासागर और लालसागर को तो इन सारी जलसंदियों के बारे में आप लोग पढ़ लीजिएगा यह सभी महतवपून है तो यह बाब अलमन्देव जोडती है हिंद महासागर को लालसागर से हॉर्मुस, बासपूरस और मलक्का मलक्का किससे किससे जोडती है और यह कहां इस्ती थे आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे महादीर अलग कैसे हुए मित्रों इसमें हम थोड़ा इंटरेक्टिव चाहते हैं आप लोग कमेंट नहीं करते हैं अगर आप इंटरेक्टिव सेशन नहीं रखेंगे तो थोड़ा अच्छा भी नहीं लगेगा और जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं क्रिप्टा लाइक शेयर जरूर कर दिया करें इससे हमें और वीडियो बनाने की प्रेड़ा मिलती है महादीर अलग कैसे हुए तो विवर्तनी क्रिया के द्वारा अलग हुए 110 का उत्तर हो जाएगा B प्लेटेक्टोनिक के द्वारा अमेरिकी राजपत के निर्वाचन हे दुगठित निर्वाचक मंडल के सदस से होते हैं तो अमेरिकी कॉंग्रेस के सदस से प्रतिनित सभा के सदस से सीनिट के सदस इन में से कोई नहीं होता है अमेरिकी राजपत सीधे जनतोदार नहीं चुना जाता है इसके लिए निर्वाचक मतों का प्रियोग होता है तो इन में से कोई नहीं होगा उत्तर हो जाएगा इसका डी इसमें आप देखेंगे निर्वाचक मंडल में जो निर्वाचक मत होते हैं उसमें राज्जी के सिनिटर होते हैं भारत में निमलिखित में से किस राज में नगरी घनत तो सरवादिक है तो नगरी घनत तो जरूर पढ़ दीजिएगा हम एक वीडियो बनाएंगे जनसंख्या से संबंदित जिसमें से आपके एक या दो प्रस्ण 100% आपको दो या तीन प्रस्ण मिल जाएंगे परिक्षा में कि पचास प्रस्णों के एक संग्रह है मारे पास जिसमें से लगवग सारे प्रस्ण आ जाते हैं तो इसका उत्तर हो जाएगा पस्चिम बंगाल नगरी घनतों में सवरी सरवादिक ज्यादा कौन सा है पस्चिम बंगाल अगला प्रस्ण देखेंगे वह कौन सी सभा है जिसका अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है तो ये सामाने सा प्रस्ण है तकला मकान मरुस्तल किस देश में है तो ये कई बार पूछा गया प्रस्ण है ये चीन में इस्थित है बार बार ये पूछा जाता है प्रस्ण अभी PCS में भी पूछा गय जल्दी वो कौन सी सभा है जिसका अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है ये भी कौमन सा प्रस्ण है तो राजय सभा का स्वचालित इंजनों में कौन सा हीम निरोधी के रूप में प्रयोग होता है ये भी काफी बार पूछा गया प्रस्ण है हीम रोधी के रूप में कौन सा यूज किया जाता है तो ये एथिलीन ग्लाइकॉल है उत्तर हो जाएगा सी भारतिय समिधान के अनुछे 370 का संबंद क इससे है तो जम्युकस्मीर राजी से उत्तर हो जाएगा एक कि शंशोधन ने समाजवाद धर्मिर प्रेक्षाव राश्ट्री एकता एवं अखंड़ता शब्द भारति सम्मिधान में जोड़े गये थे तो ये आपको पता होना चाहिए ये मिनी कॉंसिच्यूशन बोला ज निर्वाचन की तारिक से नहीं अपने पद गरहन की तित से निम्न में से एक भारतिय मौद्रिक नीद के बारे में निर्ड़े लेता है तो ये रिजर्ब बैंक लेता है मोनेटरी पॉलिसी कौन तैंक करता है आर बी आई उत्तर हो जाएगा इसका बी अगला प्रसंद देखेंगे 120 जवाहर रोजगार योजना का मुखेबल निम्नांकित पर है तो जवाहर या रोजगार योजना को हमें समझना होगा कि ये किस से संबंदित है और ये कब लाई गई तो ये मुखेता ग्रामिट छेत्रों में मजदूरी परत रोजगार के अतरिक आउसरों का स बताएंगे मनुष्यों के लिए शोर की सह सीमा करीब करीब होती है तो यहां से ध्वानी से भी संबंदित ध्वानी प्रदूशन आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है तो यहां से भी प्रश्न लगबग हर परिक्षा में बन रहा है तो ये भी आप डेसिबल याद कर लिजिए कि बातचीत का कितना होता है तो सहनी सीमा जो होती है वह 85 डेसिबल माना गया है डब्लू एच्चों के द्वारा आप इसको याद कर लिजिए जो बातचीत की ध्वानी होती है 30-40 होती है जोर से बात करने 50-60 विद्द्यूत मोटर की जो आवाज होती है वह 110 होती यह 122 का हो जाएगा अगला प्रसंद देखेंगे रेशम कीट जिन पर पनपता है रेशम कीट जो होते हैं जो सातूत की पत्तियों पर पनपता है उत्तर हो जाएगा इसका बी मलवरी लीप्स बोलते हैं इसको सातूत की पत्तियां अगला प्रसंद देखेंगे विस अस्तर पर प्रते एक वर्ष की मानो विकास रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है तो यह UNDP द्वारा की जाती है United Nation Program Development Program द्वारा एक घंटे में एक क्यूसिक पानी बहने की मात्रा लीटर में है D गुड़ा करके आप निकाल लीजिएगा घंट करके निकाला जाता है अनिमलिखित युगमों में से कौन एक लोह का प्रचुर स्रोत है मतलब आयरन का प्रचुर स्रोत कौन सा है तो उत्तर हो जाएगा इसका जैसे जो भी पत्तेदार सबजियां होती है उसमें ये पाये जाता है चीकू, पेठा इसमें तो नहीं होगा बहुत चौराई जो होता है चौलाई और केला इसमें लोहे का प्रचुर स्रोत होता है भारत की मुख्य आनाज की फसल है तो भारत का मुख्य आनाज की फसल चावल है यहूं चुकि हर जगर नहीं होता है जैसे बंगाल में और भी बहुत सारे एरिया है जहां गेहूं नहीं होता है तो मुख्य फसल चावल है केरल में देखेंगे आप ज़्यादतर लोग खाते है और पूर्वों में लोग खाते ही हैं, हम लोग भी चावल ज़्यादे यूज़ करते हैं निमलिखित में से कौन सा हार्मोन है? तो इसमें हार्मोन बताना है, तो RNA ये नहीं है, invertase ये भी नहीं है, insulin है, insulin एक हार्मोन है, उत्तर जाएगा इसका C निमलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है, तो आला विरहा कजरी और चैता के बारे में आला संबंधित है, गुंदेल खंड से, उच रहा है कौन संबंधित नहीं है, तो कजरी जो है, गुरुहेल खंड से संबंधित नहीं है, कजरी कहां से है यह पूर्वांचल आप देखेंगे वहां से खासकर के मिर्जापुर में यह गाया जाता है उत्तर प्रदेश के निमलिखित जिलों में से वर्स 2011 की जनगरना के अनुसार किसमे जनसंख्या सबसे कम थी तो महोबा है सबसे कम जनसंख्यावला जिला रेडियो धर्मी डेटिंग एक प्रक्रिया है जिसमें मापा जा सकता है तो चट्टानों की उम्र को मापा जाता है कॉर्बन डेटिंग जो होती है उसके द्वारा हम चट्टानों की उम्र का मापन करता है एक छेत्र के प्ररोहन में समयांतर क्रमबद परिवर्तन को कहा जाता है इतना टाफ हिंगिंदी लिखता है इंगलिश भी उसमें दिया रहेगा पढ़ लेंगे तो एक छेत्र के प्ररोहन में समयांतर क्रमबद परिवर्तन कहलाता है तो यह biotic succession को बोलते हैं जीवी अनुक्रमण प्रदूसर्ण युप्त वाई मंडल को निम्न में से किसके द्वारा स्वक्ष किया जाता है प्रदूसर्ण युप्त वाई मंडल को किसके द्वारा स्वक्ष किया जाता है तो यह options हैं इसमें आप देखेंगे कि तो वर्षा जो होती है बारिश से ये सच्छ हो जाता है धूल धक्कण पगेरे जो होते हैं निम्न में से कौन सा एक पारिश्पितिक संतुलन बनाय रखने में मदद नहीं करता है तो वनार ओपन करता है वर्षा जल प्रबंदन करता है जय मंदल वंडार करता है वनों को काटना नहीं करेगा उत्तर हो जाएगा इसका ए भारत में परियावरण अधिनियम कब पारिद किया गया था परियावरण संरच्छन अधिनियम तो यह पारिद वाता 1986 में बन जीव संरच्छन अधिनियम परियावरण संरच्छन अधिनियम और बन से संबंदित 4-5 हैं उनको ज्याद कर लीजिए वो डारेक्ट पूझ देगा उत्तर प्रदेश में आईटी सिटी की अस्थापना की जा रही यह काफी पुराना प्रस्न है तो लखनव में की जा रही है आईटी सिटी की अस्थापना उत्तर जाएगा इसका सी एक राज्य को संग में समलित करने अध्वा नयराजों की अस्थापना की कारेपाली का शक किसे प्राफ्ट है ये मुखे रूप से संसत को ये अधिकार होता है उत्तर हो जाएगा A एक गैर सदस्य के रूप में संसत के किसी एक सदन की करवाई में भाग ले सकता है तो भारत का महानियावादी उत्तर हो जाएगा इसका C G7 सिखर में सम्भिलित है रूस को अटा दीजिए जिसमें आप दिखेगा तो वो जीविश सेवन का सदस्य हो जाएगा आपका तो इसमें देख लेंगे डी में रूस नहीं है जी एट में रूस था उसको निकाल दिया गया है USA, Canada, Britain, France, Germany, Italy और जापान उत्तर हो जाएगा इसका डी एक प्रसिद फुटबाल खिलाडी माराडोना किस देश से सम्बंदित है यह काफी फेमस है आपको पता ही होगा यह अर्जेंटीना से सम्बंदित है मराडोना, कौन सा राज उत्तर पुर्वी राजों की साथ वहनों का भाग नहीं है तो यह पस्चिम बंगाल नहीं है उत्तर हो जाएगा B अगला प्रस्ण देखेंगे कौन से प्रसिद भारतिय गुरुदेव के नाम से जाने जाते थे तो रविन्दा टैगोर जी को गुरुदेव नाम कौन दिया था आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे अगला प्रस्णे देखेंगे हाली में किस राज में उर्दू को अपनी दुदी राज भाषा गोशित की है तो ये भी अछा प्रस्णे Current Affairs से हैं उत्तर हो जाएगा B. तेलंगाना ने उत्तरप्देश ने कब उर्दू को अपनी राज की है भाषा गोशित की तो वर्ष हमें आप comment box में बताएगे निमलिकित में से कौन सी सवयता नील नदी के तड़ पर पन पी तो सवयता कौन सी कौन सी है रोमन सवयता, सिंदु घाटी सवयता नहीं है युनानी सवयता, मिसर की सवयता सीदा सीदा दे दिया है मिश्र की सब्वेता डूरंड कप ट्रॉफी किस खेल से संबंदित है किस खेल के साथ जुड़ी है तो यह फुटबॉल से संबंदित है उत्तर जाएगा डी भारत छोड़ो किसकी प्रतिक्रिया में आरंब किया गया था तो यह भी आसान सा प्रस्टाओ के विरोध में अगला प्रस्ट देखेंगे गांधी ईर्विन समझयाथा के बारे में निमलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है तो गांधी ने वायसराय के साथ साक्षातकार मांगते हुए एक पत्र लिखाता सही है शबेन को समाप्त किया जाना था शचिए कारवास में बंत्ने को छोड़ा जाना था कारवास में ये भी शचिए कुछ हिन्सक थे बहगत सिंह भगेर को नहीं छोड़ा गया समस्त अदिगृत जमीने मूल निवासियों को वपस लटाने जानी ति ये नहीं होगा वर्स 2017 में सरवादिक फिल्म अनुपूल राज्य का तो यह हम करेंट अफेर्स का जो अपना दो सिरीज दिये हैं उसमें दिया गया है यह प्रस्ट उत्तर हो जाएगा MP मोस्ट जो है फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड इसे मिला है 2018 17 में है अप्राइल 2018 को भारत में परिचालित पेमेंट बैंकों की संख्या कितनी है सबसे अंतिम में पेमेंट बैंक का दर्जा किसको मिलाएगा यह आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे इसमें टोटल संख्या इनकी 6 है तो जाएगा 21 21 वे राश्मंडल खेल में सौन पदक गीतने वाली श्रेयसी सिंग किस खेल से संबंदित है तो यह निशाने बाजी से संबंदित है श्रेयसी अगला यह हो गया आज का मित्रों अगर आपको यह कारिकरम अच्छा लग रहा हो तो लाइक श तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों स्वस्त रही है मस्त रही है बेस्त रही है